आज मैं आप सभी के लिए मखाने की खीर की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है और बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है। सबसे अच्छी बात यह है कि काफ़ी कम समय में बनकर तैयार हो जाती है। इसे आप व्रत के टाइम पर तो बना ही सकते हो, इसी के साथ नॉर्मल डेज़ पे भी अगर आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो बहुत ही कम समय और कम झंझट में बनाकर तैयार कर सकते हो। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। ऐसी ही और आसान रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारी चैनल ओनली Veg Rasoi को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 100 ग्राम मखाने लिए हुए हैं। चीनी मैंने यहाँ पे 100 ग्राम ली हुई है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। दो बड़ा चम्मच घी लिया हुआ है। कुछ मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, तो मैंने यहाँ पे काजू और बादाम लिए हुए हैं और साथ ही में आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर लिया हुआ है फ्लेवर के लिए। इधर मैंने यहाँ पे एक पतीले में एक लीटर दूध लिया हुआ है, जिसे बॉईल होने के लिए रखा हुआ है। मैंने ये गाय का दूध लिया है, आप चाहें तो पैकेट वाले दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो दूध जब तक उबल रहा है तब तक हम अपने ड्राई फ्रूट्स को भून लेते हैं और साथ में मखानों को भी। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया हुआ है, इसमें मैंने घी ऐड कर दिया है तकरीबन एक चम्मच। इसके बाद इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपने पसंद के ड्राई फ्रूट लिए हुए, आपको जो भी पसंद है वो आप ले सकते हैं, या फिर अगर आप बिना ड्राई फ्रूट के बनाना चाहते हैं तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन्हें हमें बस हल्का सा गोल्डन होने तक भूनना है ताकि बस हल्का सा इनका रंग चेंज हो जाए। तो ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे हल्के से गोल्डन हो चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे और इसी पैन में अब मैं मखाने को भूनूंगी। तीन से चार मिनट में ये भून करके तैयार हो जाएगा। वैसे टाइमिंग आपकी ऊपर नीचे हो सकती है मखाने की क्वांटिटी के अनुसार। तो इसे मैं यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर भून रही हूँ ताकि अचानक से जले नहीं। तो मखाने यहाँ पे भुन करके तैयार हो चुके हैं। आप इन्हें चेक कर सकते हैं हाथों से। जब आप इन्हें हाथों से तोड़ेंगे, थोड़ा सा क्रिस्पी अगर आपको लगे तो यानी कि ये बिल्कुल परफेक्ट भुन चुका है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ करके मखाने को निकाल लेंगे और इसे हमें हल्का सा ठंडा कर लेना है। तो यहाँ पे जो मखाने हैं वो थोड़े से ठंडे हो चुके हैं, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है, इसलिए इसका हल्का सा ठंडा होना ज़रूरी है। तो अब हम यहाँ पे एक जार लेंगे और इसमें हमें मखानों को डाल देना है। क्योंकि मेरा कम है तो ये एक बैच में ही आराम से ग्राइंड हो जाएगा। अगर आपने ज़्यादा लिए हुए तो आप इसे दो बैचेस में भी ग्राइंड कर सकते हैं। अब इसका ढक्कन लगा करके हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। हमें इसका बिल्कुल बारीक वाला पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा रखेंगे ताकि बीच में छोटे-छोटे मखाने के पीसेस भी रहें। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने इसे दरदरा ग्राइंड कर लिया है, बीच में थोड़े-थोड़े मखाने के पीसेस भी हैं, यानी कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। फ्रेंड्स, आप चाहें ना तो ये वाला मिक्सचर आप पहले से भी बना करके रख सकते हो। तो जब तक मैं हमने ये सारे काम किए तब तक मैं दूध में भी काफ़ी बढ़िया से बॉईल आ रहा है। तो अब फ्लेम हमें कर देना है मीडियम में और अब हमें इसमें मखाने वाला पाउडर ऐड कर देना है, क्योंकि अब इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि मखाने को हमने पहले से ही भून लिया है। तो इसी टाइम पे सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे चीनी भी ऐड कर दी है और साथ ही में इलायची का पाउडर भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे इसका फ्लेवर पसंद है इसलिए मैंने ऐड किया है। अगर आपको इसका फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और अपने पसंद के कोई दूसरे फ्लेवर्स आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब ये सारी चीज़ों को डाल करके अच्छे तरीके से मिला देंगे और ज़्यादा नहीं, केवल आठ से नौ मिनट के लिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है। बीच-बीच में आप इसे चलाते रहे ताकि ये तले में लगे नहीं।
कुल मैंने इसे 9 मिनट के लिए पकाया है और अब हमारा खीर जो है ना वो बहुत ही बढ़िया रेडी हो चुका है, क्योंकि जब ये खीर थोड़ी ठंडी होगी तो ये थोड़ी सी गाढ़ी होगी, इसलिए इस टाइम पे बहुत ज़्यादा गाढ़ा हम नहीं करेंगे। तो अब मैंने इसमें भुने हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं, थोड़े से मैंने बचा कर रखे हुए वो हम आगे इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए फटाफट से अब हम इस खीर को सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारा गर्मा गर्म मखाने का खीर बन करके तैयार हो चुका है। आप इस खीर को गर्मा गर्म भी इंजॉय कर सकते हो और अगर आप ठंडा खाना पसंद करते हैं तो आप इसे थोड़ा ठंडा कर लें, इसके बाद आप इसे सर्व करें। तो आप चाहे व्रत में कुछ खाना हो या फिर नॉर्मल डेज़ में अगर आपको कुछ मीठा dessert खाने का मन कर रहा है तो बस फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। और ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिएगा। मिलूंगी आपसे किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए हमें इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए, अपना साथ देते रहिए। Thank you so much for watching this video. Radhe Radhe.